हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RAHUL ACADEMY पर। आज आपका है तीन फरवरी और आज आपका दोनों शिफ्टों का एग्जाम खत्म हो गया है। तो दोनों शिफ्टों में आपके जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे उन सभी के बारे में अच्छे से चर्चा करेंगे। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहां से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले आपके सेकेंड शिफ्ट का क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद से आपका फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। देखिए आपका पहला क्वेश्चन दिया गया था कि 2021 का व्यास सम्मान किसे मिला है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा असगर वजाहत को दिया गया है। अगला क्वेश्चन था कि जोग जलप्रपात को और किस नाम से जाना जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा महात्मा गांधी जलप्रपात के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन था कि जीएसटी का पूर्ण रूप क्या होता है, तो जीएसटी का पूर्ण रूप आपका गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स होता है। इसके आगे देखिए अगला आपका क्वेश्चन दिया गया था कि रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला था, तो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में मिला था। अगला क्वेश्चन था कि एल्किल हैलाइड का सामान्य सूत्र क्या होता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा C N H two plus one ratio three होता है। अगला आपका देखिए क्वेश्चन पूछा गया था कि चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक क्या होता है, तो चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक आपका वेबर होता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि विद्युत विभव का एसआई मात्रक क्या होता है, तो आपका वोल्ट होता है। अगला क्वेश्चन था कि पृथ्वी की तुलना में चंद्रमा की सतह पर किसी वस्तु का भार कितना होगा, तो एक बटा छः होगा। ये ये क्वेश्चन जो आपका है दो तीन बार पूछा जा चुका है। अगला आपका क्वेश्चन था कि विद्युत क्षेत्र का मात्रक क्या होता है, तो विद्युत क्षेत्र का मात्रक आपका न्यूटन प्रति कूलाम होता है। इसके आगे देखिए अगला आपका क्वेश्चन था कि कल के दो और मतलब क्या होता है, तो देखिए एक आपका हो जाएगा बीता हुआ दिन और एक आपका हो जाएगा आने वाला कल भी होगा। अगला आपका क्वेश्चन दिया गया था कि रामधारी सिंह दिनकर को कौन सी रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है, तो देखिए उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में दिया गया था और किस रचना के लिए दिया गया था, तो उर्वशी रचना के लिए दिया गया था। देखिए इसके आगे हम आपके फर्स्ट शिफ्ट वाले क्वेश्चन करेंगे। अगला आपका देखिए क्वेश्चन दिया गया था कि नंद वंश की स्थापना किसने की थी, तो महापद्म नंद के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन था कि सातवां संवैधानिक संशोधन किससे संबंधित है, तो यह आपका दो या अधिक राज्यों के लिए एक ही व्यक्ति की राज्यपाल के रूप में नियुक्ति के बारे में बताता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया था कि हिंदी भाषा में साहित्य पुरस्कार 2022 किसे मिला है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बद्री नारायण को दिया गया है। और इनका जो एक कविता संग्रह है जिसका नाम है आपका तुमुदी, इसके लिए इनको दिया गया है। अगला क्वेश्चन था कि अनुच्छेद पंद्रह क्या है, तो अनुच्छेद पंद्रह आपका धर्म, जाति, लिंग, नस्ल के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन था कि राजस्व संहिता कब से लागू हुआ है, तो राजस्व संहिता आपका दो हज़ार छह ईस्वी से लागू हुआ है। इसके आगे देखिए अगला आपका क्वेश्चन था कि उन्नीस सौ तिरानवे में मैथिली शरण गुप्त को कौन सा पुरस्कार मिला है? तो पद्म विभूषण मिला है। अगला क्वेश्चन था कि न्यूटन का तृतीय नियम किससे संबंधित है? तो न्यूटन का तृतीय नियम आपका क्रिया प्रतिक्रिया का नियम होता है। अगला क्वेश्चन था कि भारत में दहेज निषेध अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में पारित किया गया था। इसके आगे देखिए, अगला आपका क्वेश्चन था कि जी का मान कितना होता है? तो जी का मान आपका नौ दशमलव आठ मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। अगला क्वेश्चन था कि एक लड़का दो मीटर की ऊंचाई के माध्यम से 120 न्यूटन के वजन के साथ एक बॉक्स उठाता है, उनके द्वारा किया गया कार्य कितना होगा? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा 240 जूल होगा। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि अनुच्छेद छिहत्तर क्या है? तो अनुच्छेद छिहत्तर आपका महान्यायवादी के बारे में बताता है। अगला क्वेश्चन था कि आवेश का एसआई मात्रा क्या होता है? तो कूलाम होता है। अगला क्वेश्चन था कि यदि हम दो पिंडों के बीच की दूरी को दोगुना कर दे तो क्या होगा? तो देखिए क्या होगा, यदि पिंडों के बीच की दूरी दोगुनी कर दी जाए तो आकर्षण का गुरु आकर्षण का गुरुत्वाकर्षण बल एक चौथाई हो जाता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि विद्युत धारा को मापने वाला उपकरण कौन सा है? तो आपका अमीटर है। अगला क्वेश्चन था कि जब एक नाविक आगे की दिशा में कूदता है तब नाव पीछे की तरफ हट जाता है, यह न्यूटन का कौन सा नियम है? तो यह न्यूटन का आपका तृतीय नियम है। इसके आगे देखिए, अगला क्वेश्चन था कि चुंबकीय फ्लक्स की इकाई क्या होती है? तो चुंबकीय फ्लक्स की इकाई आपका वेबर होता है। देखिए ये जो आपका क्वेश्चन है दोनों शिफ्टों में पूछा गया था। अगला आपका देखिए क्वेश्चन है कि ओम का नियम क्या होता है? तो देखिए ओम का नियम आपका V बराबर आई इंटू are होता है। अगला क्वेश्चन था कि अचल का समानार्थी क्या होता है? तो अचल का समानार्थी आपका शैल होता है। अगला आपका क्वेश्चन था कि छेरी का परिभाषी क्या होता है? तो छेरी का परिभाषी आपका बकरी भी होता है और आपका अजा भी होता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि जुगनू का परिभाषी क्या होता है? तो जुगनू का परिभाषी आपका पट बीजना होता है। क्या होता है? तो पट बीजना होता है। अगला क्वेश्चन है कि तीन तेरह होना का मुहावरा क्या होता है? तो तीन तेरह होने का मुहावरा आपका तीतर बीतर होना। तो देखिए आज हमने आपके तीन फरवरी से जितने भी क्वेश्चन मिले थे उन सभी के बारे में अच्छे से चर्चा किया। देखिए अगर मैथ की बात की जाए तो मैथ में सबसे ज़्यादा आपका जो क्वेश्चन आ रहा है ये आपका डीआई से आ रहा है। लगभग आपके हर शिफ्ट में चार से पाँच क्वेश्चन पूछा जा रहा है। हिंदी की बात की जाए तो हिंदी से आपका वही सिस्टम है, यानी कि समास से एक एक या दो क्वेश्चन, छंद से एक या दो क्वेश्चन और मुहावरे से एक या दो क्वेश्चन और आपके अलंकार से एक या दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और देखिए मैथ में आपका प्रतिशत से भी दो तीन क्वेश्चन रोज आ रहा है। और रीजनिंग में आपका, रीजनिंग की बात करें तो आपका देखिए बाएं दाएं से जो क्वेश्चन होता है ना, वो आपका हर शिफ्ट में लगभग पाँच क्वेश्चन आ रहा है। तो देखिए आज हमने आपके तीन फरवरी से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे और उन सभी के बारे में अच्छे से चर्चा किया। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहाँ से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।